तू ही सागर, तू ही सागर है तू ही किनारा, डूंडता है तो किसका सहारा तू ही किसका सहारा खरी ओम श्री कृष्ण परमात्मने नमहा विनोबाजीना गीता प्रवचनो अध्याई बीजो भाग बीजो अने चलो बगवाने जिवनना सिध्धान्त बताव्या तो खरा पनखाली सिध्धान्त बतावी मुकवा थी काम पार पड़तू न थी गीतामा वर्नवेला आ सिध्धान्तो उपनिशदों मा अने स्मृतियों मा ए पहला बतावेला छे गीताए ते फरी रजू करया तेमा गीतानी अपूर्वता न थी आ सिध्धान्तो आचरवा केवी रेते ए देखाडवामा गीतानी अपूर्वता छे आ महा प्रश्न उकेलवामा गीतानो खास काबेल पनू छे जीवंना सिध्धान्त अमलमा मुकवानी हतोती अथवा युक्ती नेज योग कहे छे सांख्य एटले सिध्धान्त अथवा शास्त्र अने योग एटले कड़ा योगीयाम साधली जीवन कला योगियोए जिवननी कड़ा हात करी छे एविसाख ग्नान देवे क्यारनी पूरेली छे गिता सांख्यन योग शास्त्रने कड़ा बन्ने वड़े परिपूर्ण छे शास्त्रने कड़ा बन्ने मड़ीने जिवननु संदरिय सोडे कड़ाये खेली उठे छे इकलू शास्त्र खाली हवामा अधर रहेशे। संगीत नू शास्त्र समझाए। तो एक गड़ा माथी संगीत प्रगट करवानी कड़ा हाथ लागया वगर नाद ब्रह्म पूरू खिली नहीं उठे। अटला सारू भगवाने सिध्धान्त बताव्या। तेनी साथे तेमनो विनियोग शिखव नारी कड़ा पन बतावी। ये कड़ा कई छे। देहने तुच्छ लेखी आत्मानू अमर पणू ने अकंड पणू ध्यान मा राकी स्वाधर्मनू आचरन करवानी आ कड़ा कई कर्म करना रावनी वृत्ती बेवडी होई छे। अमे कर्म करिये तो ते कर्मना फौल अमे चाक्या वगर न रहिये। अमारो ए हक छे। ए एक वृत्ती छे। अने एती उल्टी बाजू अमने फौल चाक्वाना न मलवाना होई तो अमे कर्म करवाना न थी। ए उठवेट अमेशा सारू करिये, आभी जी वृत्ती छे, गिता त्रीजी एक वृत्ती नू प्रतिपादन करे छे, गिता कहे छे, कर्म तो करोज, पन फळ नो अधिकार राक्षो नहीं, कर्म करनार ने फळ नो हक छे, पन तमारो ए हक राजी खुशी थी छूडी दो, रजोगुण कहे छे, लईश तो फळ नी साथे लईश, तमोगुण कहे छे, छोडी देश, फेकी देश, तो फळ साथे कर्म ने पन फेकी देश, बनने एक भी जाना पितराई छे, एना थी उपर जही शुद्ध सत्व गुणी थाओ, कर्म करी तेनू फळ छोड़ो, आने फळ छोड़ी कर्म करो, आगण के पाचल, कर्म करता पहला, के ते पार पाड़या पची, फळनी आशा राक्षो ना, फळनी आशा राक्षो मां एम कहती वक्ते, कर्म सारामा सारू थवू जुईए, एम गीता ठोकी ठोकी ने कहे छे, सकाम पुरुष ना कर्म करता, निशकाम पुरुष नु कर्म वधारे सारू थवू जुईए, ए अपेक्षा तद दन बराबर छे, किमके सकाम पुरुष फोल ने विशे, आसकती वालो होवा थी, फोल बाबत ना स्वप्न चिंतनमा तेनो थोडो घणो वकत बगल्या वगर नही रहे, औने तेरी थोड़ी गणी शक्ती वेड़फाया वगर नही रहे, पनफोल नी इच्छा वगर ना पुरुष नी एके एक अक्षाण, अने बद्धी शक्ती कर्म पार पाडवा माज वप्राशे, नदी ने रजा होती नथी, पवन ने विशामो खावानो होतो नथी, सूरिय ने हमेश बड़ता रहवा सिवाई विजी कोई प्रवडुत्ती नथी, एज प्रमाने निश्काम करताने सतच सेवा कर्म वगर विजी फिकर होती नथी, आ उप्रांत कुशर्ता माटे चित्तनु समत्व बीजो एक मोटो जरुरी गूण छे, अने तेना पर निश्काम पुरुष्नों खास मालीकी नोहक छे, एकादू तदन बाहर नी कारीगरी नो काम लईये, तो पन तेमा हाथ नी कुशर्तानी साथे, चित्तनी समतानों मेर हशे, तो काम वधारे सुन्दर थशे, एवात दीवा जिवी खुली छे, वड़ी सकाम ने निश्काम पुरुष्न बंडेनी कर्म करवानी दुरुष्टी मां जे फरक छे, ते पन निश्काम पुरुष्ना कर्मने वधारे अनुकूर छे, सकाम पुरुष्न कर्म तरफ स्वार्थनी दुरुष्टी थी जुवे छे, मारूज कर्म अने मारूज फोल एवी तेनी नजर होई छे एति कर्म मा जारे बेध्यान थवाई तो ए तेमा ते नईतिक दोश्मान तो न थी बहुतो वहवारू पणानो दोश्माने छे पन निशकाम पुरुष्णी स्वकर्मनी बाबत मा नईतिक कर्तव्य बुद्धी होवा थी तेमा जराये उनप न रहे ते माटे ते चिवत राहके छे एथी पण तेनु कर्म वधारे खामी वगरनू निवडे छे कोईपन रिते जोता फळत्यागनू तत्व अत्यंत कुशल अने सफ़ल साबित थाई छे एथी फळत्यागने योग एटले के जीवननी कलाना नाम थी उडख मुझो ये निशकाम कर्मनी वाद बाजुए रहवा दै बीजी रिते जो ये तो पाँ प्रत्यक्ष कर्ममा जे आनंद छे ते तेना फळमाना थी स्वकर्म करता करता तेमा जे एक जातनी तनमाईता थाई छे ते आनंद नो जरो छे चित्रकार ने कहिए कि चित्रकारवन उरे वादे ए मांडी वाडवाने जेतला जो ये तेतला पई सातने आपीशू तो ते आपनी बाद नहीं साम्ड़े खेडूत ने कहो के तु खेतर माना जाईश डोर ना चारीश कोस हाकवानू मांडी वाड अमेटने तारेतने जोईये एटलू अनाज भरी आपिशू हाडनो साच्चो खेडूत हशे तो एने आ सोदो नहीं खपे खेडूत सवार ना पोर मां खेतरे जाईशे सुन्य राणायन तेनू स्वागत करेशे पंकियो तेने सारू गीतो गाईशे गाई वाचरडा तेनी फरते एक ठाम अड़ेशे प्रेम थी अने उलट थी ते तेमना पर हाथ फिरवी तेने पंपाड़ेशे पोटे रोपेला जाड़ ते जोई वड़ेशे आ बदा कारियो मां एक सात्विक आनंद रहेलो छे अने कर्मनू मुख्य ने साच्यू फोड आ आनंद छे तेनी सर्खामणी मां तेनू बहार नू फोड छेक गौण बनी जाईशे गिता मांसनी नजर कर्मफळ परती हटावी लेवाने कहे छे त्यारे ए तरकीप्थी तेनी कर्म साथेनी तनमेता सेक्रो गणी वधारी आपे छे फोड नी अपेक्षा राख्या वगर कर्म करना रा पुरुष्णी पोताना काम साथेनी तनमेता समाधी न दरज्जानी होई छे एथी तेने मरतो आनंद बीजालो कोना आनंद करता सो गणो होई छे आरी ते जोता निशकाम कर्म ए जमोटू फोड छे ए बिना समझाई छे जाडने फोड बेसे छे पन फोड ने बीजू कई फोड आउसे एम गणान देवे सवाल करे छे ते तद्दन बराबर छे आदेह रूपी व्रुक्ष ने निशकाम स्वधर्मा चरण जेवू मजानू फोड बेसे पची बीजा कया फोड नी यने शा सारू अपेक्षा राखवी खेडूत खेतरमा घव पकवे ते वेंची ने जुवार लावी तेना रोटला तेने शा सारू खावा केड़नी रसाल वाड़ी बनावी पची तेमाना केड़ा वेंची ने मर्चा लावी ते शा माटे खावा अरे एक केड़ांच खाई ने पन लोकमत ने आजे आवात मंजूर नती केड़ां खावानू सदभग्ये होवा चतना लोकों मर्चा खावा बेसे जाईचे जिता कहे चे एउना कर्षो कर्मज खाओ कर्मज पीओ कर्मज पचाओ जे कहीं चे ते बदू कर्म कर्यामा समाए जाई चे छोकरा रमवानों आनंद मेलवाने माटे रमे चे एती कसरतनों फाल तेमने आपो आप सेजे मले चे पने फ़ाड पर तेमनी नजर होती ना थे तेमनों सर्व आनंद रमत रमवामा होई जे फ़ाड के आगना कितलाक उदाहर जोई ये संतोय पोताना जिवन थी आवाज चोखी बतावी छे तुकारामनी भक्ती जोई शिवाजी महराज ने तेमने माटे घणा माननी लागनी थती एक वकट पालखी वगेरे मोकली तेमने तेमनों सन्मान करवानू शरू करियू पोताना स्वागत नो आवो ठाठ जोई तुकारामने खुब दुख थयू तेमने पोताना मनमा विचार करियो मारी भक्ती नो आफळ आने सारू हूँ इश्वर नी भक्ती करू जू तेमने थयू के मान सन्मान नू फोल बतावी इश्वर जाने के पोताने अलगो करवा मागे छेू तेमने कयू मारू अंतर जानवा छता तुमारी जन्जट टालवानो प्रयास करशे। हे पांडू रंग तने आ बहु बुरी टेव छे। हे इश्वर तारी टेव सारी न थी। तुम आवी नजीवी लालच बतावी मने काढवा माकतो हशे। तारा मनमा तुम केतो हशे कि आ बला बार्ने थी टले तो सारू। पर हुँ कें काचो न थी। हुँ तारा पक जोर थी पकड़ी ने बेसिश। भक्तनो स्वधर्म भक्ती छे। अने भक्ती ने बीजा फलो ना फणगा फूटवा न देवा एज तेनी जिवन कढ़ा छे। पुंडरीक नुँ चरित्र फोलत्याग नो आना थिये उन्डो आदर्ष बतावेश। पुंडरीक माबापनी सेवा करतो होतो। ए सेवा थी प्रसन्न थै पांडुरंग तेमने मलवा दोडी आव्या। पन पांडुरंग ने छंदे चली ने हाथ मानी सेवा परती मुक्वानो तेने इनकार करयो। माबापनी आ सेवा तेना माटे साथ ची इश्वर भक्ती हती। कोईक दिकरो बीजाने लूटी ने माबापने सुख सगवर लावी आपतो हशे। अत्वा कोईक देश सेवक बीजा देशोंनो द्रोह करी स्वदेशनी चड़ती करवा धारतो हशे। पने बन्ने नी ए भक्ती नहीं कहवाई आसक्ती कहवा शे। पुंडरिक एवी आसक्ती माँ फसायो नहोतो। इश्वर नी मुर्ती सामे आवी उभी रही पण परमेश्वर मात्रत तेमा जतो के। ए रूपनु दर्शन थय। ते पेला सुरुष्टी खाली मर्दू हतो के। पुंडरिके एश्वर ने कहुँ, हे भग्वान हुँसाक्षात इश्वर मने मळवाने सामो चाली ने आवेो छे ते समझू छो। पर्न्तु हुँँ पणसिद्धान्त मानवा वलो छोुँ। तुम एकलोज इश्वर छे, ए वात मने मन्जूर ना थी। तुम पण इश्वर छे, ने आ मारा माबाप पण मारे सारू इश्वर छे। एमनी सेवा मा हूँ छू, ते वकटे तारा तरब ध्यान आपी शक्तो न थी, माटे तुम ने माफ कर छे। आम कही, पांडूरंग ने उभा रहवाने तेने एक इट आगल सरकावी, अने पोते पोताना सेवाकारियमा मश्गूल थाई गयो। तुकाराम, कवतुक अने विनोध माखे, अल्यार प्रेम्ति केवो फाटेओ छे। खुद विठल ने पन उबो राख्यो, अने दिट, पन केवो, के पाचु फरीने जोयाव अगर, तेने उभा रहवाने पाचल इट फेकी। पुन्डरी केवाप्रेलो अपण सिध्धान्त फळत्यागनी तरकिबनू एक अंग छे। फळत्यागी पूरुष्णी कर्म समाधी जेम उंडी होई छे, तेम तेनी वृत्ती व्यापक, उदार अने सम होई छे। एथी तरे तरे ना तत्वग्नानों नी जन्जाल मां ते फसातो नथी, औने पोतानों जे होई तेने कदी छोडतो नथी। आज छे औने बीजू नथी, एवा वाद विवाद मां पन ते परतो नथी। आपण छे औने ते पण छे। परतु मारा पुर्तु आज छे। एवी तेनी नम्ब्र तेमज निष्टई वृत्ती रहे छे। एक वकत एक साधू पासे जईने एक ग्रुहस्ते तेने पूछे। मोक्षने माटे शूं घर छोड़ मूझ पड़े। साधू एक कहूं एवु कुन कहे छे। जनक जेवाये राज महलमा रहीने मोक्ष मेड़े। पचित तारे घर छोड़वानी जरूर श्री छे। त्यार बाद बीजो एक ग्रुहस्त आविने साधू ने पूछवाल लाग्यो। महराज घर छोड़े आवगर मोक्ष मले खरो के। साधू एक कईू। ओन कहे छे। खर्मा रहीने एम आराम्ती मोक्ष मली जतो होई तो शुक जेवाये घर छोड़िय। तेशू बेवकू फता। पच ये बे सद्ग्रुहस्तो नो भेटो थाई गयो। अने तेमनी बच्चे जगडो थाई। एक कई साधू एक घर छोड़वानू कईू चे। बिजो कई घर छोड़वानी जरूर नथी एवों कईू छे। बंने साधू पासे पाचा आग्या। साधू एक कईूं। बंने वाद साची चे। जेवी जेनी वृत्ती तेवो तेने माते रस्तो। अने जेवो जेनो सवाल तेवो तेने जवाग। घर छोडवानी जरूर नथी ए पण खरूँछे अने घर छोडवानी जरूर छे ए पण खरूँछे आनू नाम पन सिद्धान्त छे। शास्त्र बताविू, कड़ा बतावि, पने टला थी पूरे पूरू चित्र नजर सामे उबू थतू न थी। शास्त्र निर्गूण छे, कड़ा सगूण छे, पन सगूण सुद्धा आकार धारन न करे, त्या सुदी व्यक्त थतू न थी। केवण निर्गूण जेम हवामा अदर रहे छे, तेवू निराकार सगूण नूँ पाण बने एवो पूरो संभव छे। गूण जेनामा ठरी ने मुर्तिमन्त थयो होई, तेवा गूणीनू दर्शन एज आ मुश्केलीनों इलाज छे। तेथी अर्जुन कहे छे, ए बगवान, जीवनना मुख्य सिद्धान्तो तो तमें कई बता जया। ए सिद्धान्तो ने अमलमा मुख्यानी कळा पन तमें बतावी, चता हजी मने चोखो ख्याल आवतो नाथी। हवे मारे चरित्र सांबल मुँछे। सांख्य निष्ठा जनी गुद्धी मा स्थीरतै होई, फलत्याग रूप योग जना जीवन साथे वनाई गयो होई, एवा पुरुष्ण लक्षणों मने वर्णवी बताव। फलत्याग नूँ पूरे पुरु उन्डाण बताव नारो, कर्म समाधी मां मग्न रह नारो, अटल निष्चैनों महा मेरू जने स्थितप्रग्न कहीने ओलखावाए, ते पुरुष्णू बोलवानू केवू होई छे, बेस्वा उठवानू केवू होई छे, चालवानू के मने कहो, ए मुर्ति केवी होई छे, तेने ओलख्वी के विरिते, हे भगवान ए बदू मने बतावू, अर्जुन ना आ सवालोना जवाप मां, बीजा अध्याईना छेवतना अधार शलोकों मां स्थितप्रग्ननू गंभीर, तेमज उद्दात चरित्र भगवाने वर्णव आडार शलोकों मां गीताना अडार अध्याईनो जाने के सार संग्रे होचे, स्थितप्रग्न गीतानी आदर्ष मुर्ति छे, ए शब्द पन गीतानो स्वतंत्र योचेलो छे, आगल पांचमा अध्याईमा जिवन मुक्तनू, बार्मामा भक्तनू, चवदमामा गुनातीतन अडार मामा ग्नान निष्टनू आवूंच वर्णन आवेचे, पने बधा करतां स्थितप्रग्ननू वर्णन वधारे विस्तार्थी तेमच खुलासावार करेलूँचे, तेमा सिद्धना लक्षनोंनी साथे साधकना लक्षनों पन बतावामा आवेचे, हजारो सत्याग्र हिस्त्री पूरुशो, रोज सांजनी प्रार्थनामा आ लक्षनों बोली जाईजे, दरेके दरेक गाममा अने दरेके दरेक घरमा ए पूँचाडी शकाई तो किटलो आनन थाए, पन पहला ते आपना रुदैमा वसशे, तो बहार सहजे आपो आप पूँची जशे, रोज बोलाई ते पाठ यांतरिक बनी जाई, तो चित्तमा ठसी जवानी वात आगी रही, उल्टो ते बुसाई जाई, पड़े नित्य पाठ नो वाक न थी, मनना अभावनी खामी जे, नित्य पाठ नी साथे साथे, नित्य मनन और नित्य आत्म परिक्षन बन्यनी जरूर रहे स्थितप्रग्ण एटले स्थीर बुद्धी वालो पुरुष, एतो एना नाम परती चोखु समझाई जे, पन संयम वगर बुद्धी स्थीर क्या थी थाए, एती स्थितप्रग्ण ने संयमनी मूर्ति कहो जे, बुद्धी आत्मनिष्ठ औने अंतर बाहिय इंद्रियो बु पलो टेशे, इंद्रियो रुपी बलत पासे ते निश्काम स्वधर्मा चरण निखेती व्यवस्थित रिते करावेशे, पोताना एके एक श्वासो श्वासनो ते परमार्थमा उप्योग करेशे, इंद्रियो नो आवो संयम सहलो नथी, इंद्रियो नो बिलकुल होई एम बने, मौन, निराहार वगेरे वातो बदी अघरी न थी, अने इंद्रियो ने बेलगाम छोडी मुकवानू तो सव कोई करी शके एवु बने छे, पां पाचबो जेम जोखमी जग्याए, पोताना अवयो पूरे पूरा अंदर खेंची ले छे, अने सलामत चे, तेवी जृते, फिशय उपभोग माथी इंद्रियो ने फेरवी ने वाली लेवी, अने परमार्त कारियमा तेमन पूरो उप्योग करवो ए संयम महा कपरो चे, ते माटे भारे प्रयतन जरूरी चे, गिनान पन जरूरी चे, अने बदी कोशिस करवा छता, ते हम्मेशा पूरे पूरो पाड पडेज एवु न थे, तोशुन निरास्ते मैनत करवानू मांडी वळवो, नारेना साधप्ती कदी निराश न थवाए, तेने पोतानी साधप्त तरीकेनी बधी युक्ति वापरवी, अने ते अधूरी पडे त्या भक्तिनो साथ लेवो, एवी अत्य प्रेंत किमती सुचना आ स्थितप्रग्णना लक्षणों वर्णवता भगवाने आपी छे, आ सुचना तदन मापसरना थोड़ा शब्दों मां करी छे, बन ढगला बंद व्याक्यानों करतां तेनों मुल्य वधारे छे, केमके भक्तिनी ज्यां खास जरूर छे, त्यांज ते हाजर करी छे, स्थितप्रग्णना लक्षणनों सविस्तर विवर्ण आजे आपने अहीं करूँ न थी, पन आपनी आखी साधना मां भक्तिनी आ अचूक जग्या आपने चूकी न जईये, तेटला खातर तेना पर खास ध्यान केचू छे, पूर्ण स्थितप्रग्ण आ जगतमा कोन थाई गयो होशे, ते एक भगवान जजाने चूकी पन सेवा परायन स्थितप्रग्णना नमुना तरीके, पुन्डरिक्रनी मूर्ती कायम मारी आँक सामे तल्या करे चूकी में ते तमारी आगल रजू खरी छे, थायू त्यारे, स्थितप्रग्णना लक्षण पूरा थाया, अने बिजो अध्याई पन समाप्त थायो, सार रूप एटलू केवाई, कि निर्गून वत्ता सगून वत्ता साकार मली ने संपूर्ण जीवन शास्त्र बने चे, बिजाशब्दों मा काउं, तो सांख्य बुद्धी वत्ता योग बुद्धी वत्ता प्रज्ण एटले संपूर्ण जीवन शास्त्र, आमाथी ब्रह्म दिर्वान अर्थात मोक्ष एसिवाई बिजुश्म फेलेत होई, प्रवचंतारिक 28 फेबरुवारी 1132 रविवार, हरीही ओम जय जगत, अध्याई बीजो अहीं पूर्ण थाय जे, ओम श्री कुष्ण परमात्मने नमहाँ रूंडता है तो किसका साहारा